हे गाइस, देखो यहाँ पर मैं आपको एक penny stocks बताने जा रहा हूँ। बहुत छोटा penny stock है। आ, बहुत छोटा का मतलब समझ लो सर कि Urja global, JP power, TTML, मतलब जितना भी आप विकास लाइफ केयर, विकास इकोटेक, जितना भी आप देखना चाहते हो सर देख लो, सबसे छोटा penny stock है। हाँ सर, फंडामेंटली इतना स्ट्रॉन्ग है कि सर आप तारीफ करते रह जाओगे, इतना स्ट्रॉन्ग कंपनी है, ऐसा है। मैं एक चीज़ तो मैं आपको पहले वार्निंग दे देना चाहता हूँ, मतलब वार्निंग मतलब बहुत अच्छा खासा सर, ये जो भी आपको खरीदने और बेचने के लिए नहीं है सर, ठीक है? क्योंकि कुछ ऐसे भी लालची लोग होते हैं जो बोलते हैं सर एक महीने हो गया स्टॉक भागा नहीं, दो महीने हो गया स्टॉक भागा नहीं। अब भाई मैं खरीदने बेचने के लिए नहीं बोल रहा हूँ, आप जो भी है अपने हिसाब से पहले खुद रिसर्च कर लो, उसके बाद खरीदिए, है कि नहीं भाई? लॉन्ग टर्म का मतलब होता है कम से कम तो मान लेते हैं पाँच साल, लेकिन लोगों को पाँच दिन में प्रॉफिट चाहिए करके, तो यहाँ पर कोई रिकमेंडेशन एडवाइस नहीं होता भाई, ठीक है? ऐसा होता है सर। कभी कभी क्या होता है ना कि अगर आप देखोगे ना तो कुछ कुछ चीज़ों को सर लोग गलत तरीके से इस्तेमाल करना स्टार्ट कर लेते हैं सर, ऐसा होता है। तो गलत तरीके से इस्तेमाल करोगे तो फिर नुकसान होता है और फिर लोग बोलेंगे कि भाई कंपनी ने गलत प्रोडक्ट बना कर दिया है। ऐसा कुछ नहीं है सर। अगर मान लेते हैं मोबाइल है, आप एक लाख का मोबाइल खरीद के लाते हो, अच्छा मोबाइल है, कंपनी ने तो बोला है हाँ गारंटी वारंटी सब कुछ है करके, है कि नहीं? अब मान लेते हैं कि आपका, आप मान लेते हो बहुत ऊंचाई से ले जाकर मोबाइल को फेंक देते हो सर, क्योंकि कंपनी ने बोला बहुत अच्छा मोबाइल है, बहुत मजबूत है, सब कुछ ठीक ठाक है, तो इसका मतलब ये थोड़ी सर मोबाइल फेंकने के लिए होता है, नहीं ना, नहीं ना, फिर है कि नहीं है? अगर आप किताब खरीदते हो तो सर किताब खरीदते हो क्या उसको आग ताप लेके नहीं है, या उसमें चटपट्टी जो बोलते हैं सर उस तरीके से किताब होता है पढ़ने के लिए, तब नॉलेज आएगी। उसी तरीके से जब स्टॉक होता है तो सर वो होता है लंबे समय के लिए, लेकिन लोगों को दो दिन के अंदर ही चाहिए सर, है कि नहीं? दो दिन के अंदर रिजल्ट चाहिए। तो सर मैं आपको ये रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ आप लोगों को, प्लीज़ आप अपने हिसाब से देखिए, कभी भी सर दूसरों को मत बोलिए, पैसा आपने कमाया है ना, रिस्पॉन्सिबिलिटी आपको ही लेना पड़ेगा, है कि नहीं है? खुद को लेना पड़ेगा, ऐसा है। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ? क्योंकि सर मैंने बहुत सारे ऐसे स्टॉक्स बताए हैं, बहुत सारे ऐसे स्टॉक्स मतलब आप लोगों को जानकारी दिया है, वीडियो बनाया है, फुल डिटेल बताया है कंपनियों के बारे में। सर वो कंपनियाँ ना दस दस गुना नहीं सर, वो कंपनियाँ पचास पचास गुना हो चुकी है, पाँच पाँच हज़ार दस दस हज़ार परसेंट तक का रिटर्न दे, दे रखी है, हाँ दे रखी है। लेकिन फिर भी कुछ लोग ऐसे लालची लोग होते हैं जो बोलेंगे उन्हीं कंपनी के बाद ये तो लॉस दिया है, हाँ ये तो लॉस दिया है, हाँ तो लॉस देगा ना भाई, मैं भगवान थोड़ी हूँ जो सब कुछ बोलूँगा सच हो जाएगा, सब बोलूँगा सही हो जाएगा करके, है कि नहीं? मैं इस तरीके का वर्ड इस्तेमाल कर रहा हूँ, मैं अपने बारे में बोल रहा हूँ ताकि लोग क्या हो कि सर लोग यहाँ से, मुझे पता है बहुत सारे लोग वीडियो नहीं देखेंगे, लेकिन उनको सच तो पता चल जाएगा कि हाँ भाई हाँ स्टॉक मार्केट में ऐसा कोई गारंटी नाम की चीज़ नहीं होती जो देखने को मिलता। वो भले ही सर वीडियो नहीं देखेंगे, लेकिन ये तो पता चल जाएगा कि भाई हाँ ये जो बंदा है ये इस तरीके की बातें कर रहा है, क्योंकि सच कड़वा होता है सर। बहुत सारे ऐसे स्टॉक हैं, अगर मैंने 100 स्टॉक बताया ना सर, 100, तो 100 में से अगर आप देखो तो 70 ऐसे स्टॉक है जो काफ़ी तगड़ा रिटर्न निकाल के दिए हैं, उसके बारे में कोई बात नहीं करेगा वो लोग। वो 20 स्टॉक्स जो लॉस दिए हैं उसके बारे में हमेशा बात करेंगे। अब भाई वो भी जो 20 स्टॉक लॉस दिए हैं वो टाइम दोगे तब ना वो जाएगा ऊपर, टाइम देना ही नहीं है तो फिर कैसे काम चलेगा। यहाँ तक कि आर वी एन एल को सर मैंने पंद्रह पंद्रह बारह बारह रुपये में बता रखा है, आज कहाँ से कहाँ चला गया करके। लेकिन फिर भी आजकल की डेट में मैं उसके ऊपर वीडियो बनाता हूँ नहीं, पहले सर वो रगड़ रगड़ के वीडियो बनाता था, जिस तरीके से कपड़ा को रगड़ते हैं ना साफ करने के लिए उस तरीके से, है कि नहीं। अब जमाना चल गया, छोड़ देता हूँ सर, लेकिन उसके बारे में कोई नहीं बोलेगा। जब प्रॉफिट हो गया तो लोग बोलेंगे आ मैंने खरीदा था ऐसा। तो इसलिए मैं चाहता हूँ कि भाई आप अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी आप अपने पास रखो, क्योंकि हाँ लॉस होगा तो आपको होगा, प्रॉफिट होगा तो आपको होगा, इस वजह से, ठीक है। रिस्पॉन्सिबिलिटी लीजिए, ऐसे मत कीजिए, देख लीजिए, ठीक है। कंपनी का नाम है sir Panchsheel organic limited, pharmaceutical के फील्ड में कंपनी काम करती है सर, ऐसा है करके, ठीक है, Panchsheel Organics Ltd. और ये कंपनी सर केवल अगर आप देखो तो 238 करोड़ का है, केवल 200 करोड़, 200 250 करोड़ का है। इसलिए मैंने आपको बोला बहुत छोटा है सर, बहुत छोटा penny stock है। चल गया कल के डेट में 10 गुना हो गया तो हाँ लोग बल्ले बल्ले, कल के डेट में गिर गया तो फिर लोग बोलेंगे तो फंसा दिया भाई, अजीब आदमी हो, मतलब थोड़ा सा स्टॉक गिर के आ गया फंस गए। इस हिसाब से तो सर टाटा के भी बहुत सारे स्टॉक गिर रहे हैं, तो क्या टाटा ने फंसा दिया सब लोगों को? अरे भाई कुछ शर्म करो, टाटा जैसे लोग हमारे देश में दोबारा पैदा नहीं लेते हैं, याद रखिएगा। उसी तरीके से टाटा के भी बहुत सारे स्टॉक्स अगर आप देखो तो काफ़ी अच्छे क्रैश हुए हैं, है कि नहीं। वोल्टास अगर आप देखो तो बहुत तगड़ा गिरा हुआ है। टाटा के एक और ऑटोमेटिव ऑटो कंपोनेंट करके है, ऑटोमेटिव करके है, वो भी बहुत अच्छा गिरा है। ऑटोमोबाइल करके है, वो भी ज़्यादा गिरा हुआ है सर, बहुत सारे गिरे। इसका मतलब ये नहीं कि टाटा ने देश को लूट लिया। अरे भाई टाटा की अगर मान लेते हैं कि पैंतीस कंपनियां हैं तो पैंतीस में से पाँच गिरे हुए हैं, बाकी तीस तो चले हुए हैं, लेकिन फिर भी लोग बोलेंगे उन पाँच कंपनियों के बारे में जो गिरे हुए हैं, याद रखिएगा। ये ह्यूमन नेचर होता है सर, ह्यूमन का नेचर होता है, ठीक है। फिर भी जाने दीजिए, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। तो ये कंपनी अगर आप देखोगे तो सर पिछले एक सालों में कुछ भी नहीं रिटर्न निकाल के दिया। पिछले पाँच सालों में अगर आप देखते हो तो सर ये जो गया था ये चार सौ रुपये के बाजू में गया था सर, फोर हंड्रेड रुपीज़ का स्टॉक, और अभी मिल रहा है केवल दो सौ रुपये में। और सबसे बड़ी बात है कि सर ये देखोगे तो बहुत लंबे समय से कंसोलिडेट कर रहा, साइड वे में जा रहा है सर। गिरावट वाला पार्ट ये था और ये साइड वे वाला बात है सर। कंपनी के पास भरपूर पैसा है, भरपूर का मतलब पेट भर के कंपनी के पास पैसा है। कंपनी अगर आप देखो तो सर कंपनी का पी फंडामेंटली अगर आप जांच करोगे तो सर कंपनी का पी रेशियो देखोगे तो सर कितना है, 19.77। कंपनी का पी बहुत कम है सर। कंपनी आपको 1.5% से भी 1.6, 1.6% का आपको कंपनी डिविडेंड देती है सर, डिविडेंड देती है, देख लो 1.6% का आपको कंपनी डिविडेंड देती है सर। इतनी ताकतवर, इतने पावरफुल कंपनी और आधे दाम में भी मिल रहा है। तो देखिए ये कंपनी लगभग ड्रग्स वगैरह के लिए कंपनी काम करती है, मतलब दवाइयों से रिलेटेड काम करती है कंपनी, ठीक है। अब इस कंपनी के ये, ये क्या बोलते हैं सर, कस्टमर के बारे में बात करते हैं, ठीक है। तो कस्टमर इस कंपनी के काफ़ी अच्छे अच्छे और बड़े बड़े आपको देखने को मिल जाएंगे सर। क्लाइंट डॉक्टर रेड्डी अगर आप देखते हो, बहुत बहुत बड़ा कंपनी है। आरती ड्रग अगर देखोगे तो जिस तरीके से भी गिरा हुआ है, ठीक है। सन फार्मा देख लो, सो ये I P C L lab देख सकते हो, तो ये बड़े बड़े कंपनियाँ सर इनके क्लाइंट हैं, ऐसा है करके। सन फार्मा, ठीक है, तो ये बहुत बड़ा है सर। तो डॉक्टर रेड्डी और सन, सन फार्मा तो आपको पता ही होगा सर, साठ परसेंट गिरा हुआ था, सिक्सटी सेवेंटी परसेंट ये स्टॉक गिरा हुआ था सर निफ्टी फिफ्टी का, लेकिन फिर वापस धीरे धीरे ऊपर चला गया सर, ऐसा है। एग्रो बायोटेक, फर्टिलाइज़र और फार्मा से रिलेटेड ना जाने बहुत सारे ऐसे काम करती है सर कंपनी। इतना तो लगभग मैं भी मतलब पढ़ा लिखा नहीं हूँ जो कि लगभग मेडिकल फील्ड के बारे में आपको डीप जानकारी दे सकूँ सर, क्योंकि ये मेरा फील्ड है ही नहीं, ठीक है। तो जो डॉक्टर या जो जिसने मेडिकल से पढ़ाई वढ़ाई किया होगा उनको ये सारी चीज़ों के बारे में ज़्यादा अच्छी, हाँ एग्रो के बारे में मैं आपको थोड़ी बहुत जानकारी दे सकता हूँ, हाँ उस फील्ड में भी ये कंपनी काम करती है करके। तो इस तरीके से सर ये जो चीज़ें है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आज गिरे हुए हैं लेकिन आने वाले दिनों में सारी चीज़ें जो है धीरे धीरे काफ़ी अच्छी तरीके से चलती है। कंपनी का देखो केवल 200 करोड़ का मार्केट कैप है कंपनी का, कितना 200 करोड़ का मार्केट कैप है। और सर बैलेंस शीट में अगर आप देखो तो कंपनी के पास 90 करोड़ का क्या है सर, क्या ये पड़ा हुआ है, रिजर्व पड़ा हुआ है, 90 करोड़ का रिजर्व पड़ा हुआ कंपनी के पास। बोरिंग कितना है सर, केवल 6 करोड़ का, ऐसा, ठीक है। तो अगर 90 करोड़ का रिजर्व पड़ा हुआ है और कल के डेट में स्टॉक अगर यहाँ से 50% गिर जाता है सर, दो सौ रुपये का शेयर अगर 100 रुपये में आ जाता है तो सर कंपनी का तो इतना रिजर्व है, टेंशन ही नहीं है, है कि नहीं? तब तो सर फिर कोई टेंशन ही नहीं है। और यहाँ पर देख लीजिए प्रमोटर्स के पास भी 58% हिस्सेदारी है, कोई दिक्कत नहीं है। आप अगर देखोगे तो profit and loss account, profit and loss account तो सर देख लीजिए टेन परसेंट मार्जिन हुआ करता था, आज एटीन परसेंट नाइनटीन परसेंट भी मार्जिन उठा रही है कंपनी। और पहले कंपनी का जो प्रॉफिट था एक करोड़ दो करोड़ तीन करोड़, आज देखिए फोर्टीन फोर्टीन करोड़ तक का कंपनी का प्रॉफिट जा रहा। कहने का मतलब है सर एक दो करोड़ कंपनी कब कमाती थी, कब कमाती थी? 2013-14 में सर। तो कितने साल लग गए कंपनी को यहाँ तक पहुँचने के लिए, ये भी तो देखना है। यही चीज़ आपको बस समझा रहा हूँ, आपको बता रहा हूँ। लोग आज स्टॉक खरीदते हैं, लोग बोलते हैं अभी कल चला नहीं, दो दिन हो गया स्टॉक चला नहीं, दो घंटे हो गए। अरे भाई थोड़ा टाइम देना पड़ेगा। थोड़ा टाइम का मतलब लोग समझ लेते हैं कि दो दिन ही। देख लो कंपनी कितने साल में, पाँच पाँच दस दस सालों के बाद चल रही है, लेकिन जब चल रही है तो बेहिसाब पैसा बना कर दे रही है। या तो फिर आपको भाई स्टॉक अगर धीरे धीरे चल रहा है तो आप खुद का बिजनेस खड़ा कर लो, फिजिकल बिजनेस, खुद ही दुकान खोल लो, खुद ही बिजनेस कर लो। वो नहीं कर सकते, वो नहीं कर सकते। क्यों? हम कुछ नहीं कर सकते, केवल स्टॉक मार्केट कर सकते, ऐसा। तो मैं यही बोलूँगा कि जब तक आप पाँच से दस साल नहीं दोगे सर, कोई भी जादू आपको देखने को नहीं मिलने वाला। कंपनी बिल्कुल डेट फ्री है सर, थर्टी परसेंट तक का C A G R compound annual growth rate आपको देखने को मिला। लेकिन कंपनी का पूरा कंप्लीट वर्ड पढ़ोगे तब ना, यहाँ पर बताया जा रहा है ओवर लास्ट फाइव ईयर। तो जितना लंबा रुकोगे उतना ज़्यादा अच्छा रहेगा। प्रमोटर्स ने अपनी होल्डिंग थोड़ी बहुत घटाई है, हो सकता है कि कंपनी को पैसे की ज़रूरत होगी तो कंपनी ने डेट ना लेकर अपने फंड ही इन्वेस्ट कर रही है, ऐसा भी होता है, ऐसा भी होता है। तो एकदम आधे दामों पर देखने को मिल रहा है। फार्मा सेक्टर में भी अगर आप देखो तो बहुत सारे ऐसे स्टॉक हैं जो बहुत बड़ा बड़ा रिटर्न निकाल के देते हैं और ये बड़े बड़े कंपनियों के साथ ही काम कर रहा है। तो मैं इतना बोलूँगा, देखिए डिविडेंड देने वाली कंपनी है, कोई ज़्यादा इससे ये पता चलता है कंपनी के पास फ्री कैश फ्लो बहुत ज़्यादा है, फ्री कैश फ्लो कंपनी के पास बहुत ज़्यादा। तो मैं इतना ही बोलूँगा, स्टडी कीजिए, मतलब 200 करोड़ की कंपनी है सर, केवल जस्ट अबाउट 200 करोड़, इतना छोटा कंपनी मतलब बहुत, बहुत का मतलब बहुत ही छोटा ऐसा है सर। पहले तो सर ये कंपनी 9-10 रुपये में मिलती थी, कितने 9-10 रुपये में मिलता था सर, और जब भागना स्टार्ट किया, भागना स्टार्ट किया तो सीधा सर ये कंपनी टेन रुपीज़ का स्टॉक 400 चला गया, देख लीजिए 400 चला गया। तो इतना ही बोलूँगा कि छोटे स्टॉक्स में रिस्क होते हैं, छोटे स्टॉक्स में जल्दी ऑपरेट भी हो जाते हैं और छोटे स्टॉक थोड़े डेंजर भी होते हैं, लेकिन इतना मैं आपको बोलूँगा कि छोटे स्टॉक से बहुत बड़ा रिटर्न निकाल के देते हैं। और कुछ लोग ये भी बोलते हैं कि sir small cap mid cap में तो सेबी की तरफ से खबर आया था, आप ज़्यादा भी आप स्मॉल कैप मिड कैप बताते हो। देखो भाई मैं रिस्क लेना चाहता हूँ, मैं छोटे कंपनियों में इन्वेस्ट करता हूँ, बाकी ये लोगों के ऊपर डिपेंड करता है कि आप कितना रिस्क ले सकते हो, है कि नहीं है। रिस्क लेने की कैपेसिटी क्या है आपका, कैलकुलेटेड रिस्क आप कितना लेते हो। हाँ, कल के डेट में अगर कंपनी डूब जाती है तो क्या आप छाती पकड़ के रोना स्टार्ट कर दोगे बच्चों की तरह, या फिर कोई गलत स्टेप ले लोगे, या फिर टेंशन ही नहीं है, तरीके जाओ जाने दो। इस तरीके से बहुत सारे स्टॉक्स मैंने खरीद सके, खरीद रखे, टेंशन नहीं है, मैंने थोड़ा पैसा डाला था। या फिर आप इस तरीके का है, ये डिपेंड करता है सर लोगों के ऊपर। सारा पैसा कुछ लोग क्या करते हैं कि स्टॉक्स में डाल देते हैं या फिर ज़्यादा मोटा पैसा डाल देते हैं। तो ये आप डिसाइड कीजिए सर किस तरीके से आप क्या करते हो, मैनेज करना होगा आपको, अपने फंड को मैनेज करना होगा, अपने पोर्टफोलियो को मैनेज करना होगा, कंपनियों को रिसर्च करते रहना होगा, छोड़ना नहीं होगा। किस तरीके से हम बच्चे पैदा करके छोड़ नहीं देते हैं सर, उसको जीवन भर देखते रहते हैं। उसी तरीके से स्टॉक को भी आपको जीवन भर देखना है कि कंपनी किस तरीके से काम कर रही है, कुछ गलत काम कर रही है तो जल्दी से सेल करके निकल जाना है, ये भी आपको सोचना होगा, ऐसा रहता है।